Hello everyone, AZAD HIGH SCHOOL की ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। आज मैं आपको पढ़ाऊंगी कक्षा चौथी का पाठ बारह। इस पाठ का नाम है बुरी संगति का परिणाम। तो संगति होती है साथ और परिणाम होता है फल, यानी कि रिजल्ट। तो इस पाठ में बताया गया है कि एक हंस और एक कौवा होता है जिनमें मित्रता हो जाती है। हंस बहुत ही साफ मन का होता है, यानी कि अच्छे स्वभाव का, परंतु कौवा जो होता है वह बहुत ही दुष्ट स्वभाव का होता है, यानी कि बुरा होता है। तो कौवे के साथ दोस्ती करने का हंस के जीवन पर क्या प्रभाव होता है, उसका क्या परिणाम होता है, ये हम इस पाठ को पढ़कर जानेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं उच्चारण अभ्यास। इसमें शब्द हैं रुचियां, ईर्ष्या, दिखावा, करवटें, कष्ट, कष्टप्रद, प्रचंड, धालू, निद्रा, पखेरु, निश्चल। तो चलो अब लेसन स्टार्ट करते हैं। कानन वन के बीचों बीच एक सरोवर था। सरोवर के किनारे बरगद का एक विशाल वृक्ष था। विशाल होता है बहुत बड़ा और वृक्ष होता है पेड़। उस पर कालू कौवे का बसेरा था, यानी कि घर था। सरोवर में धालू नामक एक हंस रहता था। दोनों की रुचियां और स्वभाव बहुत भिन्न थे, यानी कि उनकी जो स्वभाव थे और जो उनके शौक थे वो दोनों के एक दूसरे दूसरे से अलग थे, परंतु पास रहने के कारण उनमें मित्रता हो गई थी। धालू निश्चल स्वभाव का था। निश्चल होता है साफ मन का, और उसके मन में किसी प्रकार की दुर्भावना नहीं थी। दुर्भावना का अर्थ है बुरा विचार। कालू ने धालू से मित्रता तो कर ली थी, परंतु अपने दुष्ट स्वभाव के कारण मन ही मन धालू के रंग रूप से ईर्ष्या करता था। दुष्ट हो गया बुरा। उसकी मित्रता दिखावा मात्र थी। आगे चलिए, जून का महीना था, दोपहर तप रही थी। कालू और धालू बरगद की शाखाओं पर बैठे बातें कर रहे थे। इतने में थका हारा एक यात्री कुछ देर विश्राम करने के इच्छा से वृक्ष के नीचे आया। वृक्ष के पास ही सरोवर था। सरोवर में उसने हाथ मुंह धोए और जल पीकर बरगद की शीतल छाया में आराम करने लगा। शीतल हो गया कि ठंडी छाया में आराम करने लगा।
थका मांदा होने के कारण उसे थोड़ी ही देर में नींद आ गई। शीघ्र शीघ्र होता है जल्दी, शीघ्र ही वे खराटे भरने लगा। कुछ देर के बाद सूरज की तेज धूप यात्री के मुंह पर पड़ने लगी थी। वह इधर उधर करवटें बदल रहा था, परंतु गहरी नींद के कारण उठकर दूसरी जगह छाया में न जा सका। वृक्ष के ऊपर बैठे दालू ने देखा कि इस थके मांदे व्यक्ति के ऊपर सूर्य की तीव्र किरणें पड़ रही हैं, उसकी निद्रा भंग हो होने वाली है। वह उसके ठीक ऊपर वाली शाखा पर छाते की भांति पंख फैलाकर बैठ गया। सूर्य की किरणें यात्री के मुंह पर पड़ने से रुक गई। हंस को इस कार्य में बड़ा कष्ट हो रहा था। सूर्य की प्रचंड किरणों से उसके पंख झुलस रहे थे, परंतु यह कष्टप्रद कार्य भी उसे सुख कर लग रहा था। पास की शाखा पर ही कालू कौवा बैठा था। वह मन ही मन जल बुन रहा था। वह कोई ऐसी युक्ति सोचने लगा जिससे यात्री को धालू पर क्रोध आ जाए। क्रोध यानी कि गुस्सा, और उसका अहित कर दे। अहित हो गया बुरा करना। कालू वहां से अपना स्थान बदलने के बहाने उड़ा और यात्री के मुंह पर बीट कर दी और दूसरी शाखा पर जा बैठा तथा पत्तों की ओट में छिप गया। बीट मुंह पर गिरते ही यात्री की निद्रा भंग हो गई। उसका सारा मुंह बीट से सन गया था। उसने अपना मुंह साफ किया। क्रोधित होकर जब उसने ऊपर की ओर देखा तो ऊपर वाली शाखा पर हंस को पंख फैलाकर बैठा पाया। क्रोध अग्नि तो ददक ही रही थी। उसने अपना धनुष बाण संभाला और हंस पर निशाना साधकर एक बाण मारा। बेचारा हंस फड़फड़ाता हुआ यात्री के सामने आ गिरा और थोड़ी ही देर में उसके प्राण पखेरु उड़ गए। बच्चों, देखा आपने, हंस बेचारा परोपकारी होते हुए भी कालू की कुसंगति में रहकर उसके ईर्ष्यालु आचरण, आचरण होता है व्यवहार, और बुरी हरकत से अपना जीवन गवा बैठा, यानी कि मर गया। अतः बुरे व्यक्तियों की संगति में नहीं रहना चाहिए। तो आगे चलिए, अभ्यास के लिए श्रुतलेख, सरोवर, स्वभाव, निश्चल, दुर्भावना, कष्टप्रद, खराटा, प्रचंड, कुसंगति, क्रोधाग्नि, आचरण। आगे है प्रश्न मुख से।
प्रश्न क, सरोवर कहाँ था? उत्तर है, सरोवर कानन जंगल के बीचों बीच था। प्रश्न ख, कालू कौवे का बसेरा कहाँ था? इसका उत्तर है, सरोवर के किनारे बरगद के वृक्ष के ऊपर कालू कौवे का बसेरा था। प्रश्न ग, दालू हंस ने यात्री के मुंह पर किस प्रकार छाया की? इसका उत्तर है, दालू हंस ने छाते की भांति पंख फैलाकर यात्री के मुंह पर छाया की। ग, कालू कौवे ने यात्री के मुंह पर बीट क्यों की? इसका उत्तर है, हंस को यात्री को छाया करते देख कालू कौवा जल बुन गया और इसी ईर्ष्या के कारण कालू ने यात्री के मुंह पर बीट की। आगे है प्रश्न न, इस कहानी से आपने क्या सीखा? इसका उत्तर है, इस कहानी से हमने यह सीखा कि हमें बुरे व्यक्तियों की संगति में नहीं रहना चाहिए। आगे है कलम से। क, सरोवर के किनारे कौन सा वृक्ष था? पीपल का, बरगद का, नीम का। इसका सही उत्तर है बरगद का। ख, कौवे का नाम क्या था? कालू, धालू, मोलू। इसका सही उत्तर है कालू। ग, यात्री ने कहाँ हाथ मुंह धोए? नदी में, सागर में, सरोवर में। इसका सही उत्तर है सरोवर में। घ, यात्री ने किसे मार डाला? हंस को, कौवे को, मोर को। इसका सही उत्तर है हंस को। आगे चलिए, नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखो। क, कालू कौवा कहाँ रहता था? इसका उत्तर है, कालू कौवा सरोवर के किनारे बरगद के पेड़ पर रहता था। प्रश्न ख, हंस कहाँ रहता था? इसका उत्तर है, हंस सरोवर में रहता था। ग, कौवा और हंस के स्वभाव में क्या अंतर था? इसका उत्तर है, कौवा दुष्ट स्वभाव का था और हंस निश्चल स्वभाव का था। ग, कौवे की मित्रता दिखावा मात्र थी, क्यों? इसका उत्तर है, कौवे की कालू की मित्रता दिखावा मात्र थी, क्यों? तो इसका उत्तर है, कालू की मित्रता दालू से इसलिए दिखावा मात्र थी क्योंकि वह धालू से ईर्ष्या करता था। न, यात्री को थोड़ी ही देर में नींद क्यों आ गई? इसका उत्तर है, थकान के कारण यात्री को थोड़ी ही देर में नींद आ गई। च, हंस को किसकी हरकतों की सजा भुगतनी पड़ी? इसका उत्तर है, हंस को कौवे की हरकतों की सजा भुगतनी पड़ी। आगे है प्रश्न दूसरा, पाठ के आधार पर घटनाओं का क्रम लिखो। तो यहाँ पे वाक्य दिए गए हैं तो इनको हमने देखना है कि पहला वाक्य कौन सा आया है पाठ में और दूसरा, तीसरा ये हमने पाठ के अकॉर्डिंग लिखने हैं। तो पहला आया है ग, कानन वन के बीचों बीच एक सरोवर था। दूसरे नंबर पर है न, सरोवर में धालू नामक एक हंस रहता था। आगे तीसरे नंबर पर है कालू और धालू बरगद की शाखाओं पर बैठे बातें कर रहे थे। ये तीसरा हो गया। चौथा है च, हंस को इस कार्य में बड़ा कष्ट हो रहा था। पांचवें नंबर पर है क, बीट मुंह पर गिरते ही यात्री की निद्रा भंग हो गई। और छठा है ख, बेचारा हंस फड़फड़ाता हुआ यात्री के सामने आ गया। तो यहाँ पे जो खाली स्थान दिए गए हैं, यहाँ पे आपने बताना है कि पहले नंबर पे कौन से है। तो एक बार मैं आपको फिर बताती हूँ। पाँच, एक, तीन, पाँच, छ, एक, तीन, दो, चार। तो यहाँ पे आपने नंबर लिखने हैं। आगे चलिए भाषा और व्याकरण। दिए गए तत्सम शब्दों को तद्भव शब्दों से मिलाओ। तो तत्सम शब्द क्या होते हैं? तत्सम शब्द वे होते हैं जो शब्द हिंदी भाषा में परिवर्त, जो शब्द, जो संस्कृत के वे शब्द जो जैसे के वैसे हिंदी भाषा में प्रयोग किए जाते हैं, वे तत्सम शब्द कहलाते हैं। जैसे आगे तीव्र, काग, निद्रा, मुख, युक्ति, सूर्य, ये है तत्सम शब्द। और तद्भव शब्द वे होते हैं जो हिंदी भाषा में परिवर्तित होकर आते हैं, जैसे सूर्य, कौवा, जुगत, तेज, नींद, मुख। तो तीव्र हो गया तेज, काक, कौवा, निद्रा, नींद, मुख, मुँह, युक्ति, जुगत, सूर्य, सूरज। आगे चलिए, दिए गए शब्दों के समानार्थी शब्द लिखो। तो समानार्थी शब्द होते हैं पर्यायवाची शब्द। तो क है मित्रता। तो मित्रता क्या होती है? दोस्ती, यारी, बंधुता। ख वृक्ष। वृक्ष हो गया पेड़, तरु, विटप।
ग, यात्री, पंथी, राही, मुसाफिर। घ, सूर्य, रवि, सूरज, दिनकर। आगे चलिए, शब्दों के अंत में जुड़कर उनके अर्थ में विशेषता या परिवर्तन लाने वाले शब्दांश प्रत्यय कहलाते हैं। जैसे कष्ट हो गया, दुख जमा प्रद, तो क्या बन गया? कष्टप्रद हो गया, दुखदायक। क्रोध हो गया, गुस्सा, और इत हो गया, क्रोधित, तो हो गया गुस्सैल, जिसे बड़ा गुस्सा आ गया। आगे चलिए प्रश्न तीसरा, एक प्रत्यय जोड़कर नए शब्द बनाओ। जैसे एक उदाहरण दिया गया है, स्वभाव के साथ एक प्रत्यय लगा तो बन गया स्वाभाविक, समाज के साथ एक लगा सामाजिक, धर्म जमा एक धार्मिक, अर्थ जमा एक आर्थिक, शरीर जमा एक शारीरिक, सप्ताह जमा एक साप्ताहिक। तो पहले नंबर पे उन्होंने दिया है स्वाभाविक, आगे आ गया सामाजिक, धार्मिक, आर्थिक, शारीरिक, साप्ताहिक। आगे है प्राण पखेरु उड़ना एक मुहावरा है जिसका अर्थ है मृत्यु हो जाना। तो प्रश्न चार देखिए, प्राण शब्द के प्रयोग से कुछ और मुहावरे बनाओ। जैसे एक उदाहरण उन्होंने दिया है प्राण न्यौछावर करना, तो दूसरा आ गया प्राणों की बलि देना, और तीसरा आ गया प्राणों का प्यासा होना। तो ये दो मुहावरे खुद बनाने हैं। तो यह था कक्षा चौथी का पाठ बारह। अगली वीडियो में मैं आपको पाठ तेरह पढ़ाऊंगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे शेयर और लाइक ज़रूर करें। Thank you.